नमस्कार फ्रेंड, आज की इस वीडियो के माध्यम से एक और वैकेंसी के बारे में जानकारी देंगे, जो कि फ्रेंड वैकेंसी उत्तर प्रदेश स्वास्थ्य विभाग की तरफ से जारी किया गया। फ्रेंड यहाँ पर पोस्ट की बात कीजिएगा तो नर्स पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। टोटल 448 पोस्ट के लिए वैकेंसी आ गई है। फ्रेंड यहाँ पर सैलरी क्या मिलेगा, एज क्या रहेगा, लास्ट डेट क्या है, देख लेते हैं, क्योंकि ये परमानेंट वैकेंसी है, सारे कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। ऑनलाइन आवेदन कैसे करेंगे वो भी डिटेल्स में जानकारी देते हैं, तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। तो फ्रेंड हम लोग आ चुके हैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन पर। अगर आपको भी ये नोटिफिकेशन डाउनलोड करना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिए हैं, या फिर टेलीग्राम ग्रुप का लिंक हम डाल दिए हैं डिस्क्रिप्शन में, टेलीग्राम ग्रुप से ज्वाइन हो जाइए, जिससे कि आपको कोई भी यहाँ पर न्यू रिक्वायरमेंट आए मेडिकल जॉब से रिलेटेड तो सबसे पहले आपको जानकारी प्राप्त हो सके। फ्रेंड ये Uttar Pradesh public service commission यानी कि यूपी पीएससी के द्वारा ये रिक्वायरमेंट जारी किया गया है, उसी के द्वारा रिक्वायरमेंट पूरा किए जाएंगे। यहाँ पर बात कीजिएगा टोटल पोस्ट का, तो ये स्टाफ नर्स सिर्फ पुरुष के लिए आया है, जहाँ पर 448 पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ओनली मेल कैंडिडेट, ये ओनली मेल के लिए, फीमेल के लिए अलग से वैकेंसी जारी किए जाएंगे। इसके लिए फ्रेंड यहाँ पर बात कीजिएगा कि ऑनलाइन अप्लाई करने का, तो ऑनलाइन अप्लाई शुरुआत हो चुका है और इसका लास्ट डेट का बात कीजिएगा तो 21 दो दो हज़ार बाईस तक, यानी पूरे एक महीना का टाइम यहाँ पर अप्लाई करने के लिए दिया गया है। आप लोग 21 फरवरी तक अपना अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ चलिए हम आपको और डिटेल्स दिखाते हैं कि इसके लिए क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया क्या रहेगा, मैक्सिमम एज क्या है। क्वालिफिकेशन पर चलिएगा तो GNM pass out candidate जो भी हैं यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही फ्रेंड अगर आप लोग बीएससी नर्सिंग कर चुके हैं, बीएससी कर चुके हैं, बीएससी डिग्री ले चुके हैं तो नर्सिंग में या जीएनएम में जी तो आप अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही फ्रेंड आपका जो रजिस्ट्रेशन है वो आपको यूपी मिडवाइफरी काउंसिल में होना चाहिए। एज लिमिटेड की यहाँ पर बात कर सकते हैं। एज यहाँ पर मिनिमम एज आप लोग को 21 वर्ष रखा गया। वही अगर आप लोग मैक्सिमम एज की बात करेंगे तो 40 एज रखा गया। फ्रेंड यहाँ पर एज में छूट भी दिया जाता है जो यूपी गवर्नमेंट के रूल के रूल के अनुसार यहाँ पर होते हैं। मान सकते हैं कि 21 से 40 के बीच के जो भी कैंडिडेट हैं यहाँ पर अप्लाई बिल्कुल रूप से कर सकते हैं। फ्रेंड आगे बात करेंगे कि इसके लिए सैलरी क्या मिलेगा, क्वालिफिकेशन क्या है। उसके बाद सबसे पहले एप्लीकेशन फ़ी दे, देख लीजिए। एप्लीकेशन फ़ी देखिएगा तो जनरल कैटेगरी के लिए और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए एक सौ पच्चीस रुपया देना पड़ेगा। ओबीसी कैटेगरी का है फिर भी आपको एक सौ पच्चीस रुपये यहाँ पर पेड करना पड़ेगा। अगर यहाँ पर एससी या फिर एसटी कैटेगरी के हैं तो आपको सिर्फ और सिर्फ सिक्सटी फाइव पैंसठ रुपये आप लोग को यहाँ पर ऑनलाइन पेमेंट करना है। वहीं एक्स सर्विस मैन है तो पैंसठ पैंसठ रुपया और हैंडीकैप्ड है तो सिर्फ पच्चीस रुपये आप लोग को ऑनलाइन पे यहाँ पर जो कि पेड करना है। और आगे देख लीजिए यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है सिर्फ उसको देख लीजिए। ये परमानेंट जॉब है तो इसका सैलरी भी देख सकते हैं। पे स्केल, पे स्केल यहाँ पर तिरानवे सौ रुपया से स्टार्टिंग है, पे स्केल है ग्रेड पे। टोटल बात करिएगा तो कम से कम आपको चौवालीस हज़ार रुपया नौ सौ यहाँ पर बेसिक पे यानी कि शुरुआत में यहाँ पर सैलरी मिलेंगे। तो बहुत अच्छा सैलरी है क्योंकि लेवल सेवन पर यहाँ पर आप लोग को पेमेंट मिलने वाला है। आगे बात करिएगा फ्रेंड इसके लिए तो आप लोग ऑनलाइन करें, लिंक डिस्क्रिप्शन में, अगर आप लोग एलिजिबल होते हैं तो। साथ ही फ्रेंड इसका सिलेक्शन प्रोसेस हम आपको अगले वीडियो के माध्यम से बताएंगे और तैयारी करना शुरू कर दीजिए। प्लेलिस्ट में जाइए, हम बहुत सारे क्लास भी लिए हैं एएनएम का, वहाँ से जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है वो सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पढ़ सकते हैं, क्योंकि वो भी एएनएम से रिलेटेड जो होता है वो जीएनएम के एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चन मैच कर जाते हैं। फ्रेंड और भी अगर जीएनएम से रिलेटेड, नर्स से रिलेटेड जानकारी चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि कोई भी वैकेंसी आती है मेडिकल जॉब से रिलेटेड तो सबसे पहले हम आपके पास पहुंचाते हैं और अप टू डेट रहते हैं हमेशा। मिलेंगे अगला वीडियो में नया जॉब वाला नोटिफिकेशन को लेकर के। देखते रहिए medical jobs channel. Thank you.